LED TV एक electronic product आज कल किसके घर में नहीं है लगभग सभी लोगों के घरों में है ये लेकिन उसके अंदर आए दिन हम देखते हैं कि साल ज़्यादा से ज़्यादा बहुत मुस्कित से अगर खिंचेगी कोई डीवी LED की तो वो दो साल तक दो साल के अंदर उसके अंदर होता क्या है कि कभी उसके आवाज आएगी और तस्वीर नहीं आएगी और तस्वीर आएगी तो आवाज चली जाएगी उसके तो ऐसी प्रेसाने LED TV के अंदर होते रहती हैं और होता क्या है इसके अंदर कि जब भी आप LED TV खराब हो जाती तो इ तो किसी को पता नहीं है इसके बारे में इस वज़े से दुकानदार भी अच्छे खासे मोटी रखम खेंचना चाहते हैं कस्टमर से ठीक है क्योंकि आगर मान लीजिए एक समय था कि सोलह हजार रुपे की टीवी आती थी तो उसको आदमी ले करके आता था और जब उसको रिपेरी कर्वाने जाता तो सिधे पैता चलता की कि इसकी बोड़ खरावे जी ठीक है मदर बोड़ इसका डेड़ हो गया तो क्या इतना खर्चा है अगा जी इसमें आएगा साड़े जेगा उसको तो पांसो रुपे यह यह ना ले लैंगा हो तो ऐसी दिक्त सभी के पास आती रहती है लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि में बात है कि आखिर incor खराब होता क्या है थ whereas यह चानने वाली बात Yie Sh trabalhar में आपको हम लोग बता मैं बता जयता हूं कि क daw he लीड सब्सक्राइब नहीं गरेगा इसकी वज़े से दुकांदर मदरबोड चेंज कर देता है और अगर पैनल खराब होगा तो पैनल के अंदर क्या नहीं पहुचेगा और या तो आपके पैनल टूट जाएगा तभी उसको डैड़ बाहना जाएगा घ्र कारण होते हैं हमारी इसीधिक की स्क्रिन ख्राब हो गई है लेकिन कई वर क्या होता है कि हमारे टीवी के आंदर ठीक है आवास तो आ रही है पर इसमें पृट ₱ ठीक सकते हैं तो दो स्भी चैनल पर आप इसी वीडियो में इसी टॉपी के ओप आफ देखने वाले हैं कि मैं एक LED TV को आज repair करूंगा उसको ठीक करूंगा और कैसे करूंगा उसके अंदर कोई भी पार्ट नहीं लगेगा इसके अंदर problem क्या है इसमें problem यह है कि LED TV तो है और इसमें light तो LED कि आ रही है पर उसके अंदर picture नहीं आ रही है जो बढ़ते हैं अपनी वीडियो के तरफ दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और चाहते हो कि आपके दोस्तों को भी मदद मिले इससे तो प्लीज उनको शेयर भी कर देना आगे आ गया हूं अपनी टीवी के पास और आप देख सकते हैं कि ये 32 इंची के LED TV है और वैसे तो ये local company ही है लेकिन आप इसके अंदर जो problem देखेंगे वो problem genuine ही है genuine का मतलब ये है कि जो problem आपके LG Samsung में आती है वही problem इसमें भी आती है आप देखेंगे कि कई बार आपके TV के अंदर light तो आ रही होती है लेकिन उसके अंदर तस्वीर नहीं आती हलकी आप देखेंगे कि अंदर जब आप इसको चालू करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके अंदर हलकी हलकी light आती रहती रहती है यानि कि इसके अंदर जो LED लगी ह यह जो तस्बीर को दिखाती है हमें वह सही है तो मैं आपको इसको देखिए हमने प्लक लगा रखा है लाइट ओन कर दिया है लाइट ओन करके हमें आपको चला के दिखाते हो देखे इसमें लाइट आ रही है अब आप देखेंगे अभी मैं जब इसको ओन करूंगा तो ओन क सब्सक्राइब में यह हलको नील ब्लैक ही दिखाए देगा लेकिन यह चालू हो तो इसने नजर आएगा अभी देखेंगे आप देखर ये टी वीन हो गई है देखिए हम लाइट आरी लेकिन यह तस्विर नहीं लगा रहा है और इसके अंदर हम सेटटर बॉक्स लगाते हैं तो इसके अंदर आवाज आती है ठीक है तो इसी को आज हम ठीक करेंगे और आपको मैं बताऊंगे कि इसके अंदर क्या प्रोब्लम इसमें कोई भी पार्ट नहीं लगेगा चलिए सबसे पहले इसको फटा-फट से निकालना होता है क्योंकि नहीं तो इसमें नाजुक्त तार लगे होते हैं अंदर देखिए यह आप देख रहे हैं जो सबसे आगे लगी हुई है आपको यह स्पीकर की तार है यह जो मैं हाथ लगा रहा हूं इसको निकाल लीजिए पहले और उसको आप खड़ा कर दीज इसमें प्रॉब्लम है यह कि जो इसके अंदर LED है LED तो जल रही है ठीक है क्योंकि निली निली जो ब्लू कलर की लाइट है वो इसी बज़े से लाइट आ रही है इसमें क्योंकि उसकी LED जल दीए और यह जो तार मैं आपको दिखा रहा हूं दिखिए यह आपकी LED की वायर है और यह जो तार है यह आपकी डिस्पले में जाती है यह यहां से लेकर के आगे से घूम करके यह डिस्पले में जा रही है तो एक यहां से इसके component को निकाल करके और एक आगे के component को निकाल करके इन दोनों को निकालने के बाद में इसको हमें रैगमार जो मैंने आपको इनी दोनों की मदद से हम इसको आज ठीक करेंगे तो चलिए इसके कॉंपोनेंट को हम इसके वायर को निकाल लेते हैं है यहां से इसके सॉकिट है और यह जैसे आप निकालेंगे इसको वैसे ही लगा दीजिएगा देखिए सबसे पहले में चेक कर लेना है इसके अंदर जो लगी है कोई wire lose तो नहीं है कोई थिंख है आप वायर चेक कर रो और यह जो आगे एक लगा हुआ है पत्तह इस पत्ते को भी हमें निकाल लेना है बाहर है चलिए उसको भी निकाल लेते हैं देखिए एक तो यह हमने अभी यहां cé आपको wire निकाला है जो socket लगा हुआ था यह इसी के अंदर लगा हुआ था मैं आपको थोड़ा नस्दीक से दिखा देता हूं और देखिए यह यह जंग यह sealant की बज़े से ऐसी दिक्कत आती है जिसके घर में sealant होती है तो इसके अंदर यही दिक्कत आती है इसके जो wire होते ह है जो इसकी joint होता है वहां पर carbon आ जाता है ठीक है यह carbon आने की वज़े से ही इस tv के अंदर यह problem आती है तो चलिए इसको भी हम इस तरह से इसमें lock लगा हुए side में दबा करके निकले गए तोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा तो इसको हम निकाल लेते हैं देखिए इसके उपर यह दिखिए छोटी छोटी पतियां हैं इनके उपर आया हुआ है carbon camera केंदर आपको अच्छे से नहीं दिखाए देगा लेकिन मुझे साफ दिख रहा है इसमें कि यहां पर carbon आ गया है तो उस carbon को और carbon आया क्यों क्योंकि हमारे जो जिस customer के घर में यह tv लगी हुई थी वहां पर बहुत sealant थी वो sealant के कारण इसमें carbon आया था और इस रेगमार से हम तीन साइड को हम साफ करेंगे इसके देखिए इसको हम साफ करेंगे सबसे पहले जहां पर हमारा socket लगा हुआ था रेगमार से दोनों साइड से चारों साइड से जहां तक हम पहुँच सकते हैं वहां से अच्छे से साब करेंगे ठीग दिखा ? चारों त्रफ से हमें रगड करके हलके हाथ से क्योंकि इसकी जो पतियां हैं निकले हूई है वो खराब नहों जाएं यह भी हमें ध्यान रखना है इसको थे साफ कर लेना है और इसकी जो हमने पत्था निकाला था जेखिए जो हमारा यह अच्छे से साफ हो जाएगा तो हमें चमकने लग जाएगा क्योंकि उसका उपर से कार्बन हट जाएगा ठीक है हमें ज्यादा नहीं रगड़ना है हलके हलके हाथ से इसको साफ करना होता है नहीं तो यह उखड भी सकती है इसलिए हलके हाथ से ही इसको साफ करें जब भी साफ करें तो चलिए उसको जो हमारी वो जो जैसे हमने इसको निकाला था इसको हमें उसी तरह से इसके अंदर लगा देना है इसके में fit कर देना है तो दोस्तों चलिए इसको हम fit कर देते हैं और इसको हम उसके बाद आपको चेक करके दिखाएंगे कि हमारी टीवी on हुई या नहीं हुई चलिए यह पत्ता जो आपने रगडण है अभी वो हमेशा उपर ही रहेगा और जब भी आप इसको निकालते हैं तो आप इस पाद का ध्यान रखें कि अगर उपर है तो उपर ही रखें इसको और अगर नीचे हैं तो नीचे रखें इसमें कई बार ये तो हमारा सीधा लगने वाला है कि सीधे-सीधे इसके अंदर लॉक में जाके फस जाएगा लेकिन कई होता है कि इसको उपर एक पत्ति लगी होती है जो पत्ति को उठा करके फिर उसको दबाना पड़ता है तो आप देख लिजिए क्योंकि कई तरह से होते है यह देखिए हमारे यह लग चुका है और हमने यह इसको भी सेट कर लिया इसके अंदर तो ध्यान से लगाएं और नुकसान ना करें वैसे तो ज़्यादा कुछिस करें कि मिस्तरी के पास ही ले जाएं लेकिन मिस्तरी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पैसे हमसे एंट लेते हैं ठीक है इसलिए इस बात का आप ध्यान रखें तो चलिए हमारी एक component को हमने set कर दिया है मैं इसको आपको चला करके दिखाता हूं चालो करके on करके देखते हैं कि टीवी on होती है कि नहीं दोस्तों मैं वीडियो को मैं इसको कट नहीं करूंगा एडिट नहीं करूंगा मैं इसे ही आपको चला करके दिखाऊंगा पहले क्योंकि नहीं तो कई लगता है कि इन्हों तो सही टीवी को लाकर करके हमारे सामने दिखा देख आप देख सकते हैं ध्यान से देखिएगा इस वीडियो के अंदर अभी जो मैं चला करके आपको दिखाने वाला है इसमें कोई भी एडिटिंग नहीं है आपको यह भी ओन हो जाएगा देखिए मैंने इसको पीछे से यह देख सकते हैं आप इसमें पूरी तरह से लाइट आ गई है और यह ओन हो गया है ठीक है इसके अंदर ऑडियो बीडियो लिखा हुआ आ जाएगा तो जब हम इसमें सेटप बॉक्स का वायर लगाएंगे इसके अंदर देखिए नो सिगनल भी आ गया यानि कि हमारी स्क्राइब कर देंगे तो बड़ी महर्बानी होगी आपकी इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगेगा तो हमारे टीवी अभी सही हो गई है इसको फटाफट से इसको पैक कर देंगे और पैक करने के बाद इसको बंद करके दुबारा से आपको चला के दिखाते हैं देखिए तारों को जैसे आपने तारों को निकाले थे इसमें से वैसे ही वापिस इनको लगा देना है ताकि ये कोई दिक्कत ना दें कहीं फसे ना हमारे पैंच लगाने के बाद तो चलिए फटाफट से इसको हम सेट कर देते हैं और जिसका है उसके हवाले कर देंगे चलिए दोस् इसको set करना होता है नहीं तो यह हम जब पेंच इसमें लगाएंगे तो इसमें फंसने लग जाते हैं इसलिए जहां-जहां से हमने टेप लटाया था वापिस उसको दुबारा वहीं से लगा देंगे मैंने भी आपको चला करके दिखाया है इसको इसलिए दुबारा से तार को निकालके मैं तारों को set कर रहा हूं तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं जब एक बार यह ठीक हो गया है तो दुबारा आपको यह खराब नहीं होगा तो जो भी टेप आपने निकाला था वापिस उस से टाइट कर देंगे और इसको पैक कर देंगे सो फ्रेंड इसी तरह से हमारी वीडियो को देखते रहे हैं लाइक शेर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद थैंक यू प्राइब स्वेश में अपल प्रॉद ऑन्यवाद रो रिक जाता में लोगद यूद निवाद कर देंगे यूद रहे।